Hello guys, welcome back to our YouTube channel. तो गाइस आज एक हम नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं J and K culture. J and K culture में क्या क्या आता है उसके बारे में आज हम बात करेंगे। आज का जो हमारा टॉपिक होगा वो किस पे होगा उसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना गाइस, क्योंकि आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है jkssb exam के लिए। कल्चर एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अब मैंने एक रूटीन रखी है, क्या करूँगा कि जैसे आज का टॉपिक जो होगा हमारा, जैसे कि आज मैंने फोक डांस रखा है, ठीक है। जे एंड के में जितनी फोक डांसेस है कश्मीर के, जम्मू प्रोविंस के, उनके ऊपर मैं कल आपको एम सी क्यूज़ प्रोवाइड कर दूंगा। आज थ्योरेटिकल पार्ट हो गया, कल एम सी क्यूज़ आएगा, ठीक है। परसों उसके ऊपर आपको थ्योरेटिकल पार्ट आएगा, ठीक है। तो चलिए आज का वीडियो करते हैं स्टार्ट। Heritage and culture. देखिए जो हमारा जे एंड के है ना, उसे पैराडाइज ऑफ अर्थ बोला जाता है, ठीक है। आपको पता है हमारे जे एंड के में बहुत ज़्यादा खूबसूरती है, ब्यूटीफुल है। कश्मीर तो जन्नत है, ठीक है। कश्मीर को जन्नत ऐसे नहीं बोला जाता है। तो is home to a rich culture heritage. जो हमारा जे एंड के है वो कल्चर heritage के रिलेटेड एक बहुत ही रिच है। और rest of the country J and K culture has a unique. J and K का कल्चर पूरी कंट्री हमारी इंडिया कंट्री से यूनिक है, अदर स्टेट से। तो क्या क्या पढ़ना है हमने अपनी कल्चर के रिलेटेड, जो जम्मू एंड कश्मीर का जो कल्चर है गाइस। सबसे पहले हम पढ़ेंगे फोक डांसेस, फिर फेयर्स एंड फेस्टिवल, कौन कौन से फेस्टिवल्स बनाए जाते हैं, आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स क्या क्या है हमारे जे एंड के में, तो वो मैक्सिमम तो कश्मीर में ही है। लैंग्वेज कौन कौन सी है, पीपल ऑफ रिलीजन्स यानी कि पीपल्स लोगों के बारे में पढ़ेंगे, रिलीजन्स क्या है, सीजन्स के बारे में पढ़ेंगे कि फूड क्या है हमारे जे एंड के में, खाने के लिए क्या क्या चीज़ें खाई जाती हैं। तो ये छोटी मोटी चीज़ें हैं, इनको कवर अप करेंगे। तो देखिए जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो मैंने रखी है, आज का लेक्चर रखा है फोक डांसेस। वीडियो को स्किप मत करना, इसी में से क्वेश्चन आएंगे। फेयर्स एंड फेस्टिवल ये भी इम्पॉर्टेंट है, बाकी इतने इम्पॉर्टेंट नहीं है, कई बार इतने से क्वेश्चन नहीं आते हैं। आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स कई बार इम्पॉर्टेंट हो जाता है, तो हम थोड़ा थोड़ा करके सबका पढ़ेंगे, बट आज के वीडियो में सिर्फ फोक डांस ही कवर हो पाएगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं फोक डांस कौन कौन से हैं। तो सबसे पहले फोक डांस हम पढ़ेंगे कश्मीर वैली के। दोस्तों कश्मीर वैली में कौन कौन सा फोक डांसेस है।
Folk dances of Kashmir valley, सबसे पहले डांस आता है roof dance, R O U F. अगर एग्जाम में आपको क्वेश्चन आ गया कि रूफ जो डांस है जे एंड के कल्चर का वो कौन से रीजन में सेलिब्रेट किया जाता है, तो वो आपको मैं बता दूं कश्मीर में वो सेलिब्रेट होता है। कॉमन फोक डांस है मैरिज और फेस्टिवल्स के लिए कश्मीर में। In two group of ladies facing each other, तो दो ग्रुप्स में लेडीज़ होती हैं, ऐसे इस आ ये लेडीज़ आ गई, ये आ गई, ये आ गई, ये आ गई, और दूसरे ग्रुप में ऐसे होंगी, ऐसे होंगी, ऐसे होंगी, ऐसे होंगी, ऐसे होंगी, तो एक दूसरे को फेस, फेस कर रही हैं, ठीक है, एक दूसरे को फेस कर रही हैं, तो एक दूसरे की तरफ उन्होंने फेस किए, इस तरह का कुछ डांस है ये। और with arm locked armed one another backs, ठीक है, एक दूसरे की कमर पे हाथ रख के ऐसे कमर को लॉक किया होता है। मैं दिखाता हूँ किस तरह से लॉक किया होता है। सिंग अल्टरनेटली, बार बार पहले ये गाएगी फिर मतलब कि एक के बाद एक गाती है, ठीक है। प्लेड एट रमज़ान और ईद के दिनों में ये बहुत ही ज़्यादा प्ले किया जाता है डांस। और स्प्रिंग जो सीज़न है उसके आने पर इसका वेलकम किया जाता है, तब भी ये वेलकम के रूप में इसका डांस का परफॉर्मेंस की जाती है। तो I hope friends roof dance के बारे में आपको पता चल गया कि रूफ डांस में क्या होता है, कैसे कैसे गर्ल्स होती हैं जो सेलिब्रेट करती हैं। तो दोस्तों ये देखिए रूफ डांस से जो किस तरह से इन्होंने एक दूसरे की बाजू को पकड़ा हुआ है यहाँ पे, किस तरह से इनको कमर को लॉक किया है, ठीक है, तो आप सोच भी नहीं सकते। चलिए नेक्स्ट चलिए। तो अगर आपको इनका कन्फ्यूज़न है तो आपकी इनकी पिक्चर गूगल भी कर सकते हैं। बच्चा नगमा, बच्चा नगमा में क्या होता है कि this dance introduce in Kashmir from Afghanistan. ये भी आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है कि कौन सा फोक डांस है जो कश्मीर में सेलिब्रेट किया जाता है जो कि अफ़गान से आया है। तो अफ़गान से आया हुआ डांस बच्चा नगमा है। परफॉर्म्ड वन पर्सन, एक ही बंदा इसमें परफॉर्म करता है। बॉय ड्रेस होती, बॉय होता है जिसने ड्रेस पहनी होती है एक फीमेल की, ठीक है, इस तरह का कुछ डांस होता है। हफीज़ नगमा एक इम्पॉर्टेंट डांस है जे एन उसका कश्मीर का। लाइट डांस होता है। Action is accompanied by Sufiana music, ठीक है, सूफियाना म्यूजिक पे इसका एक्शन होता है। This dance introduce in Kashmir by Mughals, Mughals द्वारा सूफियाना जो डांस है मुगल द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था कश्मीर में, ठीक है, ये भी याद रखना है आपने। ऐसा कौन सा जो फोक डांस है जो कश्मीर में मुगल द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया, तो सर वो कौन सा डांस है, हफीज़ डांस, ठीक है। Sufiana music came to Kashmir from Iran. Sufiana जो म्यूज़िक है वो कश्मीर में कहाँ से आया, तो दोस्तों वो आया आपका ईरान से, ठीक है, याद रखो। Celebrate the harvest season and marriage ceremony, ये सेलिब्रेट मतलब कि डांस जो कब किया जाता है हार्वेस्ट सीजन में, जबकि कटाई वगैरह होती है अगस्त सितंबर में, मैरिज सेरेमनीज पे इसकी सेलिब्रेशन होती है। बात आती है कि धूमल डांस कौन सा होता है। दोस्तों धूमल डांस भी कश्मीर में सेलिब्रेट होता है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। This dance performed wearing long colourful robe and tall conical caps. तो लेडीज़ द्वारा किया जाता है दोस्तों ये डांस। इसमें क्या होता है कि लंबे लंबे ऐसे बुरके टाइप उन्होंने पहने होते हैं और कैप्स लगाई होती हैं कुछ इस तरह से। तो ये सॉन्ग सिंग किया जाता है। Group of man group of man dance they sing in a melodious voice in chorus, ठीक है। ग्रुप ऑफ मैन डांस भी होता है। तो ये कि मेलोडियस वॉइस में चौरस में, यानी कि चौरस हो गया कि ग्रुप में गाना, ठीक है, ग्रुप में सिंगिंग गाना। परफॉर्म ऑन ड्रम बीट्स, जिसमें ड्रम की बीट्स पे इसको परफॉर्म किया जाता है। आपको इतना डिटेल में नहीं पूछा जाएगा, बट आपको याद रखने के लिए इतना समझाना पड़ रहा है। लाडिशाह, लाडिशाह क्या है? सिंग सम स्पेशल सॉन्ग है विच हाईलाइट्स द प्रॉब्लम्स. दोस्तों लाडिशाह एक ऐसा डांस है जो कि विलेज टू विलेज से परफॉर्मेंस आते हैं, दूसरे दूसरे विलेज में जाते हैं, तो वहाँ की सोशल्स और पॉलिटिकल कंडीशंस होती हैं उनको हाईलाइट्स करते हैं थ्रू दिस डांस, ठीक है। बस आपको इतना याद रखना है। बांड पत्थर, बांड पत्थर क्या है? बांड पत्थर आल्सो कॉल्ड द बांड जशन, इसको बांड जशन के नाम से भी जाना जाता है। इन विच नो फीमेल्स, यहाँ पे फीमेल्स नहीं होती हैं, बट फीमेल की जगह एक हैंडसम बॉय उनका करेक्टर प्ले करता है। तो जिसमें जिसमें वो सॉन्ग भी गाते हैं, डांस भी करते हैं, ड्रामा भी करते हैं, ठीक है, ये सब कुछ होता है। बैगी बैगी नचून, बैगी नचून कोई एक ऐसा डांस है, मैरिज डांस है, वेरी कॉमन है कश्मीरी पंडित के लिए और परफॉर्म किया जाता है वुमेन द्वारा, ठीक है, याद रखिए। हेकत भी एक फोक डांस है जो कि परफॉर्म किया जाता है two girls who join their hands and cross manner and move around, इस तरह गोल गोल घूमती हैं एक दूसरे के हाथ पकड़ के, ठीक है, इसको हिकत बोलते हैं। बावन, बावन एक ऐसा वेडिंग मैरिज सॉन्ग है, सॉन्ग है सॉरी डांस नहीं है। Without this song wedding consider incomplete. दोस्तों इस सॉन्ग के बिना जो मैरिज होती है ना कश्मीर में वो अनकम्प्लीट मानी जाती है। तो this song is chorus, chorus में गाया जाता है यानी कि ग्रुप में, by two groups of women praise the bride, यानी कि जो ब्राइड होती है ना दुल्हन, उसकी प्रेज़ करते हैं और उसके और ग्लूम ग्रूम होता है जो दूल्हे की प्रेज़ करते हैं एंड उनको आशीर्वाद ग्रीटिंग्स देते हैं उनकी फैमिली के लिए, इन फ्यूचर ब्लेसिंग देते हैं, ठीक है। ये है बखन डांस। दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बखन dance. In character song sorry dance नहीं है सॉन्ग है सॉरी, इन ब्यूटीफुल रिदम्स में गाया जाता है। Folk dance is sung with folk song होते हैं, इसमें संग किए जाते हैं। यूज द म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, कुछ म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट यूज़ किया जाता है इसमें। तो लाइरिक्स होते हैं जो इसमें डोगरी में होते हैं, लिखे हुए होते हैं, ठीक है। तो आपने बस ये देखना होता है कौन कौन सा सॉन्ग है। उसके बाद आया इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट क्या है। तो दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन सकता है एग्ज़ाम के लिए। संतूर है जो रीजन हुआ था इसका ईरान में, यूज्ड इन सिंगिंग सूफियाना कलाम के लिए जो है उनके लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है।
यहाँ तक समझ आ गई आपको। संतूर है जो एक सूफियाना कलाम के लिए इसका किया जाता है, जो इंस्ट्रूमेंट है संतूर। रबाब एक इंस्ट्रूमेंट है used in singing the Chakri and सूफियाना कलाम के लिए, introduce by the Sultan Zain ul Abidin from Turkestan. तो आपसे पूछा जाता है कि कौन सा इंस्ट्रूमेंट है जो जैन अल उब्दीन ने इसको इंट्रोड्यूस किया था, तो आप बता सकते हो रबाब है, अगर आपने पढ़ा होगा। तुम्बा कनारी, तुम्बा कनारी एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है सुरानी सुराही शेप में होता है, अर्थन म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, used by the Kashmiri women folk at various occasions like marriage में इसका यूज़ करती हैं कश्मीरी वुमेन्स, ठीक है। It has similar features with the Iranian instrument tumba, तुम्बा कुछ इसके साथ इसका कुछ मैच करता है, ठीक है, ये आप याद रखिए भी कोई इंस्ट्रूमेंट है ईरानियन का। चक्री, चक्री क्या है दोस्तों? चक्री एक म्यूज़िक है, ठीक है। कश्मीरी पंडित मुस्लिम वेडिंग में इसका यूज़ करते हैं, याद रखना। उसके बाद आती है नैंद बैथ। नैंद बैथ भी एक फेमस, नींद बैथ क्या है? Famous farmers, famous farmers of Kashmir, they sing on a group, group में गाते हैं इसको। जब ये क्या होता है कि इनकी जो फसल्स होती हैं, न्यू ग्रोइंग प्लांट्स होते हैं, उनमें कुछ वीड्स यानी कि कुछ इंसेक्ट्स वगैरह लग जाते हैं, उनको रिमूव करते करते इसको गाते हैं। तो अपनी एक जो दुख भरी होती है ना, मतलब कि एक बैड फील करते हैं कि हमारे जो ग्रोइंग प्लांट्स हैं उनको इंसेक्ट्स लग जाते हैं, तो उसको उसके दूर करने के लिए नींद बैठ के इसे ग्रुप में ये सॉन्ग गाते हैं, ठीक है। Folk dances of Jammu region, तो दोस्तों फोक डांसेस आगे जम्मू रीजन पे हमारे इतने नहीं हैं जितने कश्मीर के हैं। तो कुद कुद डांस कौन सा होता है कि रिचुअल डांस है दोस्तों, परफॉर्म्ड इन हॉनर इन लोक देवतास। तो आपसे ये लाइन भी आपसे एग्जाम में पूछी जा सकती है कि कौन सा इसमें से जो डांस है परफॉर्म किया जाता है। तो दोस्तों इसमें मैक्सिमम एज के लोग यहाँ पे परफॉर्म करते हैं, तो फिफ्टी सिक्सटी एज के भी परफॉर्म करते हैं। Mostly performed during the night around the fire, आग जला के ऐसे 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 इसके उसके अराउंड अराउंड इसका सॉन्ग का सेलिब्रेशन होती है, ठीक है, इसको परफॉर्म करते हैं। Instrument using this dance Narasingha, China, flute, drums. तो बीस से तीस मेंबर होते हैं इसमें परफॉर्म करने के लिए इसको। ये इसका इंस्ट्रूमेंट है जिसको यूज़ किया जाता है। तो इंस्ट्रूमेंट अब यही पढ़ लोगे तो आपके लिए ये भी इनफ है। हिरन क्या होता है कि perform during the Lohri festival में इसका यूज़ किया जाता है, mostly in hilly area of Jammu region में, ठीक है। हिरन एक कैसा डांस है, ये कि लोहरी फेस्टिवल में होता है जो कि हिली एरिया जम्मू रीजन में होता है। गीतरू क्या होता है दोस्तों, गीतरू होते हैं जो एक डोगरी पहाड़ी रीजन से आते रीजन के होते हैं, जो कि performed at the session of feasts festivals और मैरी मैरिज के सेशंस पर भी ये परफॉर्म करते हैं। एंड जब फसल की वगैरह कटाई वगैरह होती है तब भी ये विलेजेस में घूमते हैं, तो वहाँ पे उनको गीतरू वगैरह से सुनाते हैं।
दंदरास क्या होता है? Dandras perform during the Lohri festival, ये भी लोहड़ी फेस्टिवल में इफिगी ऑफ ए कोक, इफिगी होती है दोस्तों की एक पिक्चर बोल सकते हो इसके, पुतला, ठीक है, is carried by the every group, मतलब कि कैरिड करता है उसको एक एक ग्रुप करता है, पहले वो लेगा। एवरी मेंबर हैज़ स्टिक, हर एक मेंबर के पास स्टिक होती है, हिज हैंड में होती है। Each dance each dancer hits the sticks carried by the other group, एक दूसरे से लेकर उसको हिट करते हैं, ठीक है। दूसरी बात आती है कि डोगरी भांगड़ा, डोगरी भांगड़ा भांगड़ा है जो एक्चुअली एक पंजाब का डांस है, ठीक है, but common in J and K में, जम्मू में बहुत ज़्यादा कॉमन है। परफॉर्म बाय ड्रम बीट्स, आपको शादी, अब शादियों में आपको पता है जम्मू में तो डोगरी भांगड़े के अलावा तो कुछ होता ही नहीं है, तो वहाँ पे बैंड बज बैंड बाजे के अलावा वहाँ पे शादियाँ तो ऐसे अजीब सी लगती हैं। फूमियान, फूमियान इसके स्पेलिंग आई थिंक गलत हैं, बट गलत नहीं है, कुछ ऐसे ही हैं। मीन्स ब्लूमिंग फोक डांस है और ये गोगा नवमी पर किया जाता है, ठीक है, जम्मू रूरल एरियाज़ में। जागरना, जागरना क्या होता है दोस्तों कि जागरना एक फीमेल प्रोग्राम्स है जो कि groom keeping singing of dancing. तो दोस्तों ये रिलेटिव्स होते हैं ना जो ग्रूम्स के दूल्हे के, तो वो ये तब मनाया जाता है। आपको पता होगा जम्मू के लोगों को ये सब पता है। बैंथर, बैंथर क्या होता है? बैंती डांस जो है ये कॉरेस में सिंगिंग्स होती है, ग्रुप में सिंगिंग्स होती हैं, performed by the tribe Gujjar Bakarwal इसको परफॉर्म करते हैं, पाँच से सात मेंबर इसको परफॉर्म करते हैं। उसके बाद आता है कि सूरमा, सूरमा क्या है कि आपका डोगरी डांस है। तो इसमें क्या होता है कि जो एक नई लड़की होती है उसकी शादी हो जाती है, जो उसका हस्बैंड होता है आर्मी की ड्यूटी पे चला जाता है और <laughs> ये सॉन्ग है, इसकी परफॉर्मेंस की जाती है, ठीक है। कारका, का, ए, सूरमा को कभी नहीं बोलेगा, कारका है, कारका ये जोगीस वगैरह गाते हैं। कवात्री भी एक डांस है, इसको याद रखना इतना वो नहीं है। चौकी नाच होता है रजौरी में पॉपुलर है, डोगरी फोक डांस होता है। उसके बाद लेटरी क्या है दोस्तों, लेटरी, लेटरी में क्या बताया जाता है कि कटिंग ग्रास। दोस्तों क्या होता है कि जब ग्रास की कटिंग होती है ना, तो इसको लेबर डांस भी बोलते हैं। ग्रास कटिंग यानी कि दस से पचास नंबर में होते हैं जो ग्रास कटर्स होते हैं, लोग होते हैं, तो वो क्या करते हैं साथ साथ में घास काटते हैं और एक राइदम में घास काटते हैं और राधे में सिंगिंग करते हैं। तो ये इनका कुछ ऐसा सिस्टम रहता है। तो दोस्तों क्या होता है कि जो होते हैं ना हिंदू लोग होते हैं, हिंदू लोग इसमें क्या करते हैं कि सर्व लंच और घी करते हैं और मुस्लिम यहाँ पे राइस शुगर वगैरह इनको डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। तो दोस्तों किकली एक ऐसा डांस डांस है जो कि गर्ल्स द्वारा परफॉर्मेंस किया जाता है, डिस डांस, ठीक है। तो ओके गाइस आज के वीडियो में बस इतना ही। तो यहाँ पे फोक डांस हमारा जे एंड के का ख़त्म होता है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम फेयर एंड फेस्टिवल कवर कर लेंगे। Okay guys, bye bye, take care. But उससे पहले आपको एम सी क्यूज़ की वीडियो ज़रूर मिलेगी।